बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, welcome to in person with Laila. अॼु असीं जंहिं शख़्सियत सां मौजूदु आहियूं उन्हनि बि वॾे अहम तक मां नेशनल असेंबली जी सीट जेको आहे उन्हनि मां हू इलेक्ट थी विया आहिनि, चूंडिजी विया आहिनि बाक़ाइदा तौर ते एन ए 241। आउं ॻाल्हि करे रही आहियां रेनोन्ड बिज़नेसमैन ऐं हाणे हू उन्हनि जीअं आउं तव्हांखे थोरी देरि अॻु में ॿुधायो त उन्हनि नेशनल असेंबली जी सीट खटी छॾी आहे। एन ए 241 तां हू कामयाब थिया आहिनि। तमामु अहम हल्को हुयो ऐं डॉक्टर मिर्ज़ा इख्तियार बैग जी आउं ॻाल्हि करे रही आहियां, he is with us here in the programme. So अस्सलाम वालेकुम doctor Mirza, thank you very much for taking the time out और आपको बहुत बहुत मुबारक हो क्योंकि आपको अभी सितारा इम्तियाज़ से भी नवाजा गया है और आपने इलेक्शन भी बाकायदा तौर पे जीत ली है, पीपल्स पार्टी से आप, आपका ताल्लुक है यकीनन।
वालेकुम सलाम जी। पीपल्स पार्टी के
तो शुरुआत करते हैं कि आपने इलेक्शन तो जीत लिया, यानी 241 एक बड़ा अहम हल्का था, लेकिन अभी तक ये जो इलेक्शन हुआ है अभी तक इल्ज़ामात लग रहे हैं कि जिन जिन ने जीता है इलेक्शन धांधली के साथ जीता है।
देखिए, हमारा अलमिया है कि जो हारते हैं वो जीतने वालों पे इल्ज़ामात लगाते हैं।
हम्म हम्म
देखिए, इल्ज़ामात अगर सबूत के साथ हों, प्रूफ डॉक्यूमेंटेशन के साथ हों, या हमें मुख्तलिफ फोरम फराहम किए गए हैं जिसमें इलेक्शन कमीशन है, इलेक्शन ट्रिब्यूनल है, कोर्ट्स हैं, उन सब फोरम पे आप बिल्कुल जाएं, आप रिकाउंटिंग कराएं, आपको जो डाउट हो आप बिल्कुल कराएं।
हम्म
लेकिन अगर उन फोरम पे ये इस्टेब्लिश हो जाता है कि जो इलेक्शन हुआ है वो फेयर एंड ट्रांसपेरेंट है, जो फिगर्स डिक्लेयर की गई हैं रिकाउंटिंग में भी वही आ रही हैं, तो फिर उसके बाद ये सिलसिला ख़त्म होना चाहिए और नए आने वालों को एक चांस देना चाहिए कि अपनी वर्दीनेस प्रूफ करें, आपने जो वादे करें उन्हें पूरे करें ताकि हल्के के लोग जो है उन्हें रिलीफ मिल सके।
हम्म हम्म अच्छा। हम्म हम्म
लेकिन मैंने ये देखा है, बद, बड़ी बदनसीबी है कि जीतने वाले को किसी स्टेज पे भी welcome नहीं किया जाता और वो इल्ज़ामात के ही तपिश में, इल्ज़ामात के ही साए में वो पाँच साल अपना कोर्ट कचहरियाँ अखबारात में बयानात में गुजारता है, जो मैं समझता हूँ एक जमहूरी रवायत नहीं है।
हम्म हम्म लेकिन डॉक्टर मिर्ज़ा, अब तो इंटरनेशनली भी बड़े सवालात उठ रहे हैं कि ये जो हमारे इलेक्शंस हुए हैं इन पे बहुत ज़्यादा सवालात हो रहे हैं। आप, आपने रिसेंटली जो कांग्रेशनल कमेटी की हियरिंग हुई थी यूएस में, the the assistant secretary of the state Donald Lu के जो बयानात हैं इलेक्शन पे ख़ास करके उन्होंने जो सवालात उठाए हैं या जो ट्रांसपेरेंसी पे वो बात करना चाह रहे थे, वो क्या तशवीशनाक नहीं है, कंसर्निंग नहीं है ज़्यादा?
डोनाल्ड लू ने किया था। देखिए, यूनियन अमेरिका और सब दूसरे ममालिक भी हैं जो बहुत डेमोक्रेटिक हैं, वो अपने ऑब्जर्वर भी भेजते हैं इलेक्शन में।
राइट।
वो ऑब्जर्वर और ह्यूमन राइट्स के जो नुमाइंदे हैं वो बाकायदा आपके तमाम पोलिंग स्टेशन का दौरा करते हैं, लोगों से सवाल जवाब करते हैं, इंटरव्यू करते हैं, वीडियोस बनती हैं, प्रूफ हासिल करते हैं और फिर वो जाके अपने मुल्क से एक रिपोर्ट बना के भेजते हैं आपको ऑफिशियली। आपका फिर मुल्क उन रिपोर्ट्स के जवाब देता है, क्लैरिफाई करता है। तो ये एक सिलसिला है। तो अगर के हाँ हाँ बिल्कुल ये ये यूरोपियन यूनियन, अमेरिका और चंद बड़े ममालिक अपने इवन ऑब्जर्वर को भेजते हैं और वो इस तरह की तमाम मालूमात हासिल करके फिर ये इस्टेब्लिश करते हैं कि जी इन एरियाज़ में जो है वो अब हमारे मिसाल के तौर पे इंटरनेट डाउन था, बिल्कुल था, हाँ, और उस पर सवालात उठे, लेकिन ये हमारा पहली बार नहीं है।
आप कह रहे कि रवायती है, कोई नहीं, this is not surprising. जी, इस पे भी बड़े सवाल अभी तक उठ रहे हैं। हम्म
हमारा आशूर आशूरे पे भी दो दिन <laughs> डाउन होता है हमारे, और दूसरे ऐसे जो सेंसिटिव
हम्म लेकिन आशूरा की तो बात समझ आती है, लेकिन इलेक्शन वाले दिन पे इंटरनेट सर्विस बंद होना,
उन्होंने ये अपने जाने में किया कि सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से या जी हाँ, ये ये उनका था।
कॉल्स, अच्छा, हाँ, रीजंस उन्होंने यही बताए थे।
तो मैं इसमें नहीं पड़ना चाहता वो कितना सही या कितना गलत है, बट हमारे इंटरनेट का जाना सिर्फ इलेक्शन वाले दिन नहीं गया था, सिर्फ बहुत सारे ऐसे ओकेजन होते हैं जिसमें हमारे अपने जाने में वो इंटरनेट और दूसरे जो मीडिया के हैं, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और डिजिटल मीडिया के
ठीक है। हम्म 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 बहरहाल आप इस सबको रिवायती समझ रहे हैं कि ये जो इल्ज़ामात उठ रहे हैं अपोजिशन पार्टीज़ की जानिब से आ, कि रिगिंग हुई है, धांधली हुई है,
उनको बंद करते हैं। मैं ये समझता हूँ इन इल्ज़ामात की हुकूमत को क्लैरिफिकेशन देना चाहिए और देगी, कमेटी भी बना दी है, और उसके बाद अगर वो मुतमईन है तो बात ख़त्म कर दें।
अभी ईसीपी ने तो एक कमेटी भी जोड़ दी है इस हवाले से। ठीक है, चलें, सही है। और अभी भी ऐसे ही हो गया डॉक्टर मिर्ज़ा, चले इलेक्शंस हो गए, जिनको जीतना था वो जीत भी गए, जैसे you are also one of those. अब हुकूमत साजी का अमल भी बाकायदा तौर पे कंप्लीट हो चुका है, लेकिन जो अभी मुआशी टीम बनी है, आप भी चूँकि एक मुआशी माहिर हैं और डेली टीवी टॉक शोज़ में आप हमें ज्वाइन करते रहते थे, अपनी एक्सपर्टीज़ से हमें बहुत कुछ बताते रहते थे। अभी मौजूदा मुआशी टीम आपको कितनी मजबूत नज़र आ रही है, या आप कह रहे हैं कि इससे बेहतर मुआशी टीम बन सकती थी?
नहीं, मैं ये तो नहीं कहूँगा बेहतर बन सकती थी या बेहतर नहीं है।
हम्म।
हम लोग जंपिंग टू कंक्लूजन के आदी हैं, हमें मौका देना चाहिए एक नई टीम को।
अच्छा,
एक आदमी जो एक सबसे बड़े बैंक का pakistan के सरबराह है, रहा है, और उसके क्रेडेंशियल्स हैं, क्वालिफिकेशन है, तो उसने अपनी सेक्रीफाइस दिए हैं अपने पासपोर्ट को, जैसे मैंने सरेंडर करा कैनेडियन नेशनलिटी के, आपको पता एक साल से ज़्यादा हो गया, इसी तरह उन्होंने भी अपना करा है।
जी जी। जी, ड्यूअल नेशनैलिटी थी आपकी पहले।
और तनख्वाह प्राइवेट सेक्टर में करोड़ों रुपए मिलती थी माहाना, वो भी उन्होंने छोड़ी है।
हम्म हम्म
तो हमें ऐसे आदमी को मौका ज़रूर देना चाहिए। मैं समझता हूँ इन्होंने आईएमएफ का जो तीसरा रिव्यू किया है, इसमें 1.1 बिलियन डॉलर की पेमेंट, 1.1 बिलियन की जो पेमेंट रिलीज़ होगी अप्रैल में आईएमएफ का इंशाअल्लाह बोर्ड मीटिंग है, तो ये बड़ा स्मूथ गया है।
जी, वन बिलियन डॉलर्स। जी जी, वन पॉइंट वन। फर्स्ट वीक में हमने जी। अच्छा,
इसमें कोई ए, मुझे वो नहीं नज़र आई ए, टेंशन और ए, बड़ा स्मूथली गया है।
तो आप कह रहे हैं कि औरंगज़ेब साहब is a good choice for being a finance minister, लेकिन ये उनके लिए भी बड़ा तासुर क्रिएट किया जा रहा है कि he is just on the driving seat, लेकिन तमाम उनके जो मामलात हैं वो पीछे से इसहाक डार साहब और वज़ीर आज़म साहब ही देख रहे हैं, क्योंकि अभी इक़्तिसादी राबिता कमेटी को भी वो चेयर नहीं कर रहे।
तो litmus test तो उनका सही रहा। नहीं, ये ये इसहाक डार पे तो इस देखिए, मैं पार्लियामेंट में इन्हीं लोगों के साथ अभी मैं बारह चौदह दिन का सेशन था हमारा, जिसमें हमने स्पीकर को मुंतखब किया, मैंने हमारे वोट से नेशनल असम्बली के डिप्टी स्पीकर को, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को, यूसुफ रज़ा गिलानी को सेनेटर के तौर पर इस्लामाबाद से, फिर आसिफ अली ज़रदारी साहब को प्रेसिडेंट pakistan, ये हम सब करके आए।
हम्म हम्म
आप देखें आपके वोट में कितनी ताकत है, वो कितने बड़े बड़े आईनी ओहदों के लिए इंतखाब करता है।
हम्म
तो ये लोग आए तो हमने हमने इनको देखा, लेकिन बिल्कुल भी अब इसहाक डार साहब का इन पर कोई असर नहीं है।
नहीं, पीपल्स पार्टी ने तो अपना स्मार्टली गेम खेला, वो तो हमें नज़र आ रहा है, लेकिन कोई इंटरफेरेंस नहीं है।
वज़ीर आज़म का यस वो रहेगा और रहना चाहिए, क्योंकि he is the captain.
हम्म नहीं, वो तो रहना चाहिए, लेकिन जो अब जैसे इक़्तिसादी राबिता कमेटी है, अब उसकी सरबराही भी वज़ीर आज़म साहब करेंगे, लेकिन ये तो नॉर्मली ऐसे ही होता है ना, जो फाइनेंस मिनिस्टर होता है वही इस तरह की कमेटीज़ को चेयर करता है।
देखिए, पहले फाइनेंस मिनिस्टर को दी हुई थी, लेकिन अब फाइनेंस के मैटर्स ज़्यादा सेंसिटिव इम्पोर्टेंट है और ये अहमियत बताने के लिए, क्योंकि अगर एक फाइनेंस मिनिस्टर,
अभी क्यों सेंसिटिव और इम्पोर्टेंट है, आपने यही कहा ना?
हाँ, मैं, मैं इसलिए बतलाता हूँ आपको कि अगर कोई ईसीसी की मीटिंग एक फाइनेंस मिनिस्टर करता है और डिसीजन लेते हैं, बहुत जगह डिसीजन हम नहीं ले पाते, बड़े इम्पोर्टेंट डिसीजंस होते हैं, फिर रेफ़र करना पड़ता है आपको वज़ीर आज़म साहब वगैरह को।
जी जी।
तो अगर वज़ीर आज़म ने उसकी सीट संभाली है तो आप उस ईसीसी को अहमियत दे रहे हैं, आप उसको ज़्यादा क्रेडिबल बना रहे हैं और आसान बना रहे हैं फैसला करने के लिए।
अच्छा।
मैं समझता हूँ वज़ीर आज़म in any case is the captain, he calls for the shots.
हम्म
जो कैप्टन होता है इस पूरा, वो वज़ीर आज़म होता है, तो वो वैसे भी पीछे है।
No, there is no doubt in that, but we not witnessed uh, PM chairing such committees of uh, finance ना, तो ये आप मुझे करेक्ट भी कर सकते हैं।
नहीं, ये उन्होंने पावर दिया था फाइनेंस मिनिस्टर को इसहाक डार के वक्त में।
हम्म ठीक है।
पुराने आदमी थे, तजर्बेकार थे, पार्टी के आदमी थे, लॉयल आदमी थे, कोई गलत फैसले की तवक्को वो नहीं समझ रहे थे नहीं होगी।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन अब एक नया आदमी आया है तो उन्होंने ये समझा है कि मैं ड्राइविंग सीट पे रह के मदद करूं फैसले करने में, ये ज़्यादा बेहतर होगा, और मैं समझता हूँ इसमें कोई हर्ज नहीं।
आप कह रहे हैं कि उनको मौका मिलना चाहिए। अच्छा। अच्छा, आप यही समझते हैं, यानी आपके तो मुझे गुफ्तगू से यही लगा कि he is a good choice.
या फिर आप कह रहे हैं कि अभी आने वाले दिनों में?
मैं समझता हूँ, मैं खुद जानता हूँ उनको अच्छी तरह से, मैं खुद बैंकर रहा हूँ और वो भी बैंकर हैं।
अच्छा जी जी जी। हम्म
मैं ये समझता हूँ कि एक तो डोनर्स एजेंसीज, एक IMF will be more comfortable dealing with Aurangzeb than with anybody else.
hmm अच्छा, लेकिन उनके बारे में ये भी कहा जा रहा है कि चूंकि उनका ताल्लुक बैंकिंग सेक्टर से है तो वो ज़्यादातर जो फ़ायदा है अपने ही सेक्टर को देना पसंद करेंगे, वो आम आदमी का इतना ख्याल नहीं करेंगे।
नहीं, ये बात नहीं। देखें, जब आप एक पोजीशन पे आते हैं तो आप उस सेक्टर की नुमाइंदगी के लिए नहीं लाए गए हैं, आप मुल्क की और हुकूमत की नुमाइंदगी के लिए लाए गए हैं और इनके पास टास्क हैं।
हम्म
ये तो बहुत छोटी बात है कि आप बैंकिंग सेक्टर को ज़्यादा मराआत दे देंगे या कम दे देंगे, ये बहुत छोटी बात है।
हम्म
बात इस वक्त है चैलेंजेस जो इकानमी की गुर्बत में हमारा इजाफ़ा हुआ है, महंगाई हमारी तीस परसेंट हो गई है और कम होके नहीं दे रही।
बहुत ज़्यादा।
मार्कअप रेट हमारे डिस्काउंट रेट बारह परसेंट बाईस परसेंट रखा है जो कम नहीं हो रहा है, और बैंकों के लेंडिंग रेट चौबीस से पच्चीस परसेंट है। इस पर नई सनतें नहीं लग रही। प्राइवेट सेक्टर क्रेडिट यानी निजी शोबे के जो बैंकों से कर्जे होते हैं वो चार सौ पाँच सौ अरब रुपए होते थे।
हम्म हम्म
आपको पता है अभी कल जो फिगर मेरे पास आई मैं कॉलम लेकर आया था, छिहत्तर अरब रुपए लोगों ने एडजस्ट करा दिए।
हम्म हम्म
वो नहीं अफोर्ड कर सकते कि चौबीस परसेंट में अरबों रुपए क्या लेंडिंग के ऊपर वो सूद दें।
अच्छा, सही। हम्म हम्म
तो ये सब चीज़ें हैं, हमें जल्द से जल्द डिस्काउंट रेट भी कम करना है, जो पहले सात आठ परसेंट होता था, याद होगा आपको, वहाँ से बढ़ना शुरू हुआ है।
जी जी जी।
और बैंकों के लेंडिंग रेट भी कम होंगे तो फिर नई सनतकारी होगी और प्राइवेट सेक्टर क्रेडिट भी बढ़ेगा जो बिल्कुल सुकड़ गया है।
हम्म अच्छा, तो ओवरऑल अभी आपको इकोनॉमी का स्टेटस पॉजिटिव नज़र आ रहा है? अभी तो एस I F C आ गई है जिसको गैर आईनी भी कहा जा रहा है।
we नहीं देखें, ये तो आपको हकीकत हूँ, काले रंग को काला कह दें और वाइट को वाइट कह दें, ज़्यादा ही अगर आप में हुआ तो ग्रे कह दें, लेकिन काले को वाइट नहीं कह सकते आप।
हम्म
हमारी ये हकीकत है कि हमारे यहाँ सिविल मिलिट्री क़यादत का जो मॉडल है वो कामयाब रहा है।
हम्म अच्छा,
ये शुरू हुआ था कहानी लैला जब एफ ए टी एफ से ग्रे लिस्ट से pakistan को निकाला गया था, तो उस पर फ़ौज ने और सिविल क़यादत ने मिलकर काम किया था।
जी, we do remember that. हुकूमत। हम्म
जहाँ जहाँ कानूनी तब्दीलियाँ करनी थी, लेजिस्लेटिव चेंजेस थे, वो भी फ़ौज ने कराए। जहाँ कुछ मसले होते थे तो मेजर जनरल और एफ बी आर के अफसर के साथ वो एफ बी आर में मौजूद होते थे, स्टेट बैंक में मौजूद होते थे। कहने का मेरा मकसद ये है कि pakistan ग्रे लिस्ट से निकला और हमने सैंतालीस के करीब उनकी शराइत पूरी की।
oh that was a good development. हम्म
वो एक मॉडल था, वो मॉडल कामयाब चला गया। अब उसको फिर उन्होंने बढ़ाया कि यार ये इन्वेस्टमेंट क्यों नहीं आ रहा है। पता चला इक्कीस के इक्कीस साल, उन्नीस उन्नीस साल के सऊदी अरब के इन्वेस्टमेंट ट्रीटी साइन नहीं हुई है।
अच्छा,
बायलैटरल इन्वेस्टमेंट ट्रीटी कहलाते हैं, जिसे इन्वेस्टमेंट एग्रीमेंट कहते हैं।
ओके।
उसमें लकूनास थे, उन्होंने कुछ शराइत रखी थी, उन्नीस साल से वो नहीं था। अभी गौहर एजाज साहब जो कॉमर्स मिनिस्टर थे, वो जाके सऊदीया से साइन कर कर आए हैं, गल्फ ममालिक से साइन कर कर आए। इसके साइन करने से क्या होगा, इससे एफ टी ए गल्फ ममालिक के साथ हो जाएगा हमारा, ये उसकी प्रीरिक्विजिट थी। और दूसरा जो फ़ायदा होगा, जो डिपॉजिट, जो इन्वेस्टमेंट गल्फ ममालिक से अब आ रहे हैं, अब इस इन्वेस्टमेंट एग्रीमेंट साइन होने के बाद वो आ सकेंगे। तो ये पूरा का पूरा इसने किया है अपना स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल ने। तो वो अगर अच्छे काम कर रही हैं, वो अपने ज़ाती देखिए ना, देखिए हमारे यहाँ नई चीज़ को नई चीज़ को हमेशा तनकीद की जाती है।
हाँ, तो उसको सराहना चाहिए, लेकिन ये एक सॉर्ट ऑफ तंज भी उस पर हो रहा है कि ये प्लेटफॉर्म ठीक नहीं है। हम्म।
वो ज़राअत के लिए बेहतरीन काम कर रहे हैं, न सिर्फ उन ज़मीनों को जो बंजर हैं वो काबिल काश्त बना रहे हैं, उसके साथ साथ पानी का भी इंतज़ाम कर रहे हैं कि हाँ, मैं ये समझता हूँ ये सिविल मिलिट्री क़यादत के इस मॉडल को हमें तस्लीम करना पड़ेगा।
ठीक है, एस को आप यानी अच्छा मानने से गुड प्लेटफॉर्म। अच्छा, ठीक है,
और ये माजी में भी एफ आई टी एफ में ग्रे लिस्ट से जब हमें निकाला था, कामयाब रहा है।
ठीक।
और इस वक्त जो लोग हैं वो they are doing extremely good job.
अच्छा, आप ये समझते हैं, ठीक है, ठीक है।
Special investment
इस पे मज़ीद डॉक्टर बात करेंगे। नाज़रीन, त शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक वठूं था ऐं ब्रेक खां पोइ ॻाल्हाईंदासीं जेके I am F मुतालबा कया आहिनि ऐं पोइ जीअं सर जो तालुक पीपल्स पार्टी सां आहे, सो पीपल्स पार्टी जी सियासत ते उन जी जेकी कारकर्दगी रही आहे पंद्रहनि सालनि खां, उन ते गुफ़्तगू कंदासीं, पर हिकु शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक खां पोइ। Welcome back नाज़रीन, असीं मौजूदु आहियूं डॉक्टर मिर्ज़ा इख्तियार बेग सां गॾु, जेके रेनाउंड बिज़नेसमैन आहिनि ऐं उन सां गॾोगॾु इकॉनमी एक्सपर्ट, ऐं हाणे हुन नेशनल असेंबली 241 जी सीट खटी करे, सो हू एम एन ए थी चुका आहिनि, पीपल्स पार्टी सां उनजो तालुक आहे। So doctor Mirza, coming back to the मुतालबात ऑफ I am F जो कि बड़े सख्त हैं, पेट्रोल की लेवी हो गई, पेट्रोल, गैस की और बिजली की कीमतों में इजाफा, ये मुतालबात मानने के लिए pakistan जो है बाकायदा तौर पे तैयार है? एन एफ सी में चेंजिंग्स, ये ये सब टैकल कर लेगा pakistan?
पहले तो मैं एक्नॉलेज कि आप बड़ा होमवर्क करके आई हैं, good questions and relevant questions and I was expecting it should be asked.
अच्छा, thank you
पहली चीज़ तो ये है कि तीन चीज़ें टैक्स नेट में उन्होंने लाने को कहा है, और बड़ी वाज़ेह मुतालबा है और शराइत है। पहला उन्होंने कहा रिटेल सेक्टर को, ये परचून के जो दुकान वाले हैं वो कभी टैक्स देते ही नहीं है, तो रिटेल सेक्टर को लाना है।
जी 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 तनख्वाहदार तबका।
उन्होंने ताजिर दोस्त स्कीम इंट्रोड्यूस कराई है, वो कह रहे हैं बिजली के बिलों से भी ये टैक्स ले सकते हैं, ये माहाना लेंगे, सालाना नहीं, आपकी इनकम को बारह हिस्सों में तकसीम किया जाएगा और वगैरह वगैरह। इससे वो ये कहते हैं कि पहले मरहले में दस लाख लोगों को हम टैक्स नेट में ले आएंगे।
और उससे तीन तीन सौ अरब टोटल मिलेगा, लेकिन पहले मरहले में सौ अरब रुपए मिलेंगे।
तो मुतालबा उसको कबूल करना, इम्प्लीमेंट करना फ़र्क नहीं है?
अब मैं बात कर, अब दूसरी उनकी जो शराइत थी वो पेट्रोलियम डेवलपमेंट लीवी को बढ़ा के छियासठ रुपये फ़ी लीटर करना है और बिजली और गैस की कीमतें बढ़नी है, सब्सिडी सब ख़त्म कर देनी है, क्योंकि आईएमएफ सब्सिडी का मराआत का कायल ही नहीं है।
जी जी।
वो कहता है हर सेक्टर का अपना अपना बोझ उठाए।
सेल्स टैक्स का भी कह रहे हैं पेट्रोल पे 18%।
सेल टैक्स में वो 18 परसेंट वो कह रहे हैं पेट्रोलियम मसनूआत पर लगाएं जो बहुत बढ़ जाएगा, इससे हमारी पैदावारी लागत बढ़ जाएगी, मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट बढ़ जाएंगी।
हम्म। तो तकरीबन पेट्रोल की कितनी कीमत बढ़ने वाली है अगर आप एस्टिमेटेड नंबर बता दें, कंसिडरिंग their demands?
देखिए दो चीज़ें उनकी हैं, अब हम दोनों में अभी एग्री नहीं करें। एक तो वो कहते हैं कि पेट्रोलियम लेवी को मज़ीद बढ़ा के छियासठ रुपये फ़ी लीटर कर दें, और दूसरा वो कहते हैं इसके ऊपर अट्ठारह परसेंट सेल टैक्स जब आप बाकी चीज़ों पे लगाते हैं तो उस पर भी लगाएं, तो वो बहुत बहुत एक फिगर बढ़ रही है, तो वो अभी अंडर नेगोशिएशन है।
Sales tax लगा लें। हम्म।
लेकिन ये तीन चीज़ें हम मान गए हैं और वो इंशाल्लाह पहली अप्रैल से रजिस्ट्रेशन और पहली जुलाई से उसकी रिकवरी शुरू कर रहे हैं, जिसमें हम तीन सेक्टर्स को, जिसमें ज़राअत है, जिसमें रियल एस्टेट है और रिटेल है, इन सेक्टर्स को टैक्स नेट में ला रहे हैं जो पहले नहीं थे।
हम्म। हम्म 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 हम्म
पहले हम पॉलिसियाँ बनाते आए, लेकिन शटर डाउन स्ट्राइक का एक नारा लगता है और तीस एम एन ओ को लेके जब एफ बी आर जाया जाता था तो वो स्कीमें मुअत्तल या मुअख़्ख़र हो जाती थी।
जी बिल्कुल। हो जाती हैं। हम्म। अच्छा, ये जो ताजिर बरादरी को भी नेट नेट टैक्स में लाने की बात की जा रही है, तो माज़ी में हमने देखा है मुख्तलिफ वक्तों में उन्होंने बड़ी रेजिस्टेंस का मुजाहरा किया है, प्रोटेस्ट वगैरह किए हैं, तो ये हुकूमत इसको इम्प्लीमेंट करने में कैसे कामयाब होगी, कैसे एग्जीक्यूट करेगी?
देखिए दो जवाब हैं मेरे जो मुझे सपोर्ट करते हैं। पहली चीज़ तो यह है एस आई एफ सी से भी ऑन बोर्ड इसको लिया है और कंसल्ट करके आईएमएफ से मुज़ाकरात हुए हैं।
हम्म
लिहाजा एस आई एफ सी की एक अपनी ताकत और एक इम्प्लीमेंटेशन स्ट्रेंथ है और वो उन्होंने उसमें कर ली थी, ये जो pakistan ग्रे लिस्ट से निकला था।
हम्म अच्छा।
तो मैं ये समझता हूँ और विल भी है और ये नहीं करेंगे, दो चीज़ों ने क्या अपने अखराजात कम करें और अपनी आमदनी बढ़ाएं।
हम्म
तो अखराजात में कम करने के लिए बिलावल साहब ने सत्रह वज़ारतों को कहा है कि इनको हम बंद कर सकते हैं जो एन आई से जो एटीन अमेंडमेंट के बाद रिडंडेंट हो गई हैं, और उससे उन्होंने कहा था तीन सौ अरब रुपए हमें बचेंगे और उन्होंने डिटेल भी दी थी उन वज़ारतों की,
जी जी। ये तो उनके मैनिफेस्टो में शामिल था, तो आप वफाक में क्या ये बात आगे रखेंगे बिलावल साहब, जैसे कि उन्होंने कहा है कि इशू टू इशू बात होगी।
मैनिफेस्टो में भी था। देखिए आईएमएफ ने तो कहा है कि अखराजात कम करें, अखराजात में अनप्रोडक्टिव अखराजात कम करने के साथ साथ हम क्योंकि उनके कोलिजन पार्टनर तो हैं।
हम्म
हमने कहा, जरदारी साहब ने हम तो उनके साथ खड़े हैं, बिलावल साहब ने कहा हम हाथ पकड़ के खड़े हैं, तो हमने उन्हें तजवीज़ दे सकते हैं और हमने दी है कि भाई वो वजारतें जो रिडंडेंट हो गई हैं उनको आप बंद करें, तीन सौ अरब रुपए तो वहाँ बच जाएंगे।
हम्म। तो यानी वजारतों के बगैर भी आप उनको तजवीज़ दे सकते हैं। वजारतें तो आपने वैसे ली भी नहीं है पीपल्स पार्टी ने।
हमने दिए हैं वजारतें, तो हमारी वन ऑफ दी तजवीज़ है जिसमें आप अपने अखराजात कम कर सकते हैं। बाकी हमने जो उनको दिया है कि वो गवर्नमेंट के इदारे जो नुकसान में चल रहे हैं, जिसमें रेलवे है, स्टील मिल है, पीआईए है और डिस्कोज हैं वापडा के, इन चार को प्राइवेटाइज़ करें।
हम्म
और उसमें ये जो पीडीएल की हुकूमत थी, पीडीएम की, उन्होंने पीआईए के लिए ऑलरेडी बहुत काम कर लिया है।
पीडीएम की। हम्म।
फवाद हसन फवाद ने उसके फाइनेंशियल कंसल्टेंट भी बना लिए हैं, उसकी दो कंपनियां तोड़ के अलहदा कर रहे हैं, एक में असासे जाएंगे।
हम्म हम्म।
और मैं समझता हूँ we are very on the way to privatise PIA और उसमें गल्फ ममालिक से कतर और दूसरे ममालिक की एयरलाइन इंटरेस्टेड भी हैं।
हम्म। सही सही। प्राइवेटाइजेशन पे भी मेरे कुछ सवाल हैं, लेकिन मैं थोड़ा सा आपको फिर से पीछे लेके जाना चाहूँगी कि जो बिलावल साहब ने बात की थी अपने कैंपेन के दौरान सत्रह मिनिस्ट्रीज़ को ख़त्म कर देना चाहिए जिससे बचत होगी तीन सौ अरब रुपयों की। तो मैं फिर से पूछूंगी कि वो ये आप लोग बात करने जा रहे हैं नून लीग के साथ इस पर कोई स्पेसिफिकली, और क्या आगे से रिस्पॉन्स है?
हमने दे दी ये बात करके उनको, हमारी मीटिंगें हैं। अभी हमने आखिरी दिन जब मैं आया हूँ, हमने सात ऑर्डिनेंसेस पास करे और दो तीन बिल्स थे।
हम्म। हम्म हम्म।
उस बिल में आईएमएफ की शराइत पूरा करने के लिए भी ये जो तीन सेक्टर को हम ले रहे हैं टैक्स नेट में, वो भी था, हमने करा, हमने साथ दिया है।
अच्छा। हम्म हम्म। राइट।
तो हम
तो यानी कुछ सत्रह मिनिस्ट्रीज आप अभी हमें ख़त्म होते हुए नज़र आ रही हैं।
नहीं, हम अभी बात कर रहे हैं ये तीन सेक्टर्स की जो हमने आखिरी दिन बिल पास कर रहे हैं।
ठीक है। नहीं, मैं मिनिस्ट्रीज का पूछ रही हूँ।
मिनिस्ट्रीज़ के लिए हमने उन्हें मशवरा दी है कि आप इन सत्रह मिनिस्ट्रीज़ को जो हमने आइडेंटिफाई करी हैं, जिनको आप बंद करके अखराजात कम कर सकते हैं।
अच्छा। हम्म। हम्म।
अब वो उन पर है कि उसको वो अपने उनकी वर्किंग क्या कहती है उसकी।
हम्म।
हमने उन्हें अपनी वर्किंग और अपनी तजावीज़ दी हैं और उन्होंने उन्हें अप्रिशिएट करा।
हम्म। अच्छा, और वजारतें लेने से पीपल्स पार्टी ने क्यों मना कर दिया कि हम वजारतें नहीं लेंगे, आईनी ओहदे लेके आप लोग बैठ गए, या परफॉर्मेंस इतना आप लोग घबराए हुए थे कि चूंकि हमारी प्रीवियसली जो पीडीएम के साथ थे आप लोग, परफॉर्मेंस इतनी वीक रही कि इस बार अगर हमने ले ली तो फिर अवाम का बड़ा प्रेशर बन जाएगा,
देखिए पीडीएम लैला, पीडीएम की हुकूमत नहीं, नहीं मैं लफ्ज़ घबराए का इनकार करूँगा, बल्कि मैं ये कहूँगा कि हमारा तजर्बा कुछ पीडीएम हुकूमत के साथ सोलह महीने का अच्छा नहीं रहा।
और ख़ास करके नून लीग के साथ।
नून के साथ ही वो मेजर थे हमारे, उसमें ये हुआ था कि बहुत सारी वजारतें जो उनके पास थी मेन, जिनको कहते हैं, जिसमें फाइनेंस की थी, प्लानिंग की थी, वाटर पावर की थी, एनर्जी की थी, वो फैसले कर रहे थे और उसमें जो बैकफायर हुए और अच्छे नताइज नहीं आए तो इल्ज़ाम हम पे भी लगा।
हम्म। तो अभी आप लोग मजबूरी में उनके साथ बैठे, तो अभी मजबूरी में आप उनके साथ बैठे या उनको आपके साथ बैठना पड़ा?
हमने उनको ये कहा है कि you call the shots, आप बने वज़ीर आज़म, आप हुकूमत बनाएं, आप फ़ैसले करें, अगर अच्छी कारकर्दगी हुई हम समेत पूरा मुल्क आपको क्रेडिट देगा, लेकिन अगर कारकर्दगी अच्छी नहीं रही तो सिर्फ आप ब्लेम होंगे, हम ब्लेम नहीं होना चाहेंगे, क्योंकि हमने इस कश्ती में आपके साथ हैं ज़रूर, लेकिन हम मेन जो वज़ारतें हैं वो हमने कोई नहीं ली है, हम काबीना के हिस्सा नहीं हैं।
हम्म। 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 अच्छा डॉक्टर मिर्ज़ा, आपसे हमने मईशत पे तो बड़ी डिटेल डिस्कशन कर ली, ठीक है, और वैसे भी आपसे इन मौज़ूआत पे बात होती रहती है। अब थोड़ा सा सियासत पे बात कर लेते हैं, और सियासत पे भी हम थोड़ा सा बात पहले कर ही रहे थे, लेकिन मखसूस तौर पे पीपल्स पार्टी की बात करते हैं। ये वो पार्टी है जो कि पंद्रह सालों से हुकूमत कर रही है sindh में, और अभी भी इस पर बहुत ज़्यादा तंज़ हो रहा है कि पीपल्स पार्टी पूरे sindh को इन्होंने मोहनजोदाड़ो बना दिया, सड़कें नहीं हैं, तालीम का निज़ाम तबाह लगा पड़ा है, और आप भी अब इस पार्टी का हिस्सा हैं, आपने तो नेशनल असेंबली की सीट जीत ली।
मैं तीस साल से इस पार्टी के साथ, शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहबा के करीबी साथियों में से मुझे फ़ख्र है कि मेरा ताल्लुक़ रहा।
जी जी जी, उसमें कोई शक नहीं है, बिल्कुल बिल्कुल। तो ये इसका क्या जवाब है?
देखिए, इसमें आपने ये देखा कि किसी सियासी नहीं नहीं इसमें किसी सियासी जमात को कभी क्रेडिट, हमारी बदनसीबी हमारे मुल्क में कभी एक के किसी का बता दें कि जी उसकी अच्छी कारकर्दगी को हमने सराहा है, किसी को नहीं।
अब मैं आपसे रिवायती जवाब तो एक्सपेक्ट नहीं करी, देखते हैं कि आप क्या जवाब देते हैं। जी जी। अच्छा।
हमारा तनकीद बराए तनकीद जो है ये एक माइंडसेट है, वो चलता है, लेकिन वो लोगों का प्रेरोगेटिव है और उन्हें करना चाहिए।
अच्छा। हम्म। कर सकते हैं।
मैं ये बतलाऊँ कि इस जवाब को ना मैं हाँ करूँगा पूरा, ना पूरी ना करूँगा, वो इसलिए कि जवाब मेरा बीच का है, नहीं डिप्लोमेटिक नहीं, ये फैक्चुअल है।
अच्छा, दरमियानी जवाब तो डिप्लोमेटिक जवाब हुआ ना मिर्ज़ा साहब। ओके,
हमने कुछ शोबों में बहुत अच्छी कारकर्दगी sindh में पंद्रह साल में दिखाई है और मैं डिफेंड करूँगा अभी और बताऊँगा और एंड में आप मानेंगी कि आप सही कह रहे हैं, लेकिन कुछ शोबों में हमारी कारकर्दगी अभी भी उस लेवल पे नहीं है जो अवाम एक्सपेक्ट कर रहे थे, ये जो ओवरऑल एक आम आदमी देखना चाहता है, सही है ना।
देखते हैं। हम्म हम्म। अवाम तो बुनियादी चीज़ें एक्सपेक्ट करिए,
अब अच्छियों में देखें, मेडिकल के शोबे में sindh में जो काम हुआ है पूरे pakistan में नहीं हुआ है। पूरे pakistan के इक्कीस सौ बाईस ग्रेड के लोग गम्बट में और नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोवास्कुलर में एडमिशन आते हैं, ट्रांसप्लांट हो रहा है।
लिवर ट्रांसप्लांट्स और ये सब होता रहता है। हम्म।
दूसरा भी मैं देख कर आया हूँ गैस्ट्रोलॉजी सेंटर जो आ, अपने सिविल अस्पताल में है, one of the most doctor Saad Nazir की निगरानी में जो खुला है। मैं जिस दिन गया था उसका विज़िट करने, वहाँ पे गोरे आए हुए थे यूके के, उन्होंने कहा कि आपका जो स्टैंडर्ड जो निज़ाम है वो हमारे निज़ाम से भी मोर सोफिस्टिकेटेड एंड एडवांस है।
अच्छा,
बड़ा दिल खुश होता है ऐसी बातें किसी गैर मुल्की से सुन के।
तो यानी पीपल्स पार्टी के लीडर्स भी अगर उनको ज़रूरत पड़ती है तो pakistan की sindh की हॉस्पिटल्स ही यूज़ करते हैं,
जो जी बिल्कुल हमारे लोग सब यूज़ करते हैं। मैं तो बतला रहा हूँ बाईस grade का, बाईस ग्रेड का, बाईस ग्रेड का ब्यूरोक्रेट जो लंदन में उसको पावर है और उसका अलाउंस है इलाज कराने का, वो यहाँ आता है।
क्योंकि it is too common when it comes to politicians, वो तो बाहर चले जाते हैं आराम से।
हम लोगों से जानने वाले थे तो मुलाकात करने के तो
अच्छा, कह रहे हैं कि आप बाहर से यहाँ sindh के अस्पतालों में?
नहीं, इस्लामाबाद, लाहौर, पेशावर, क्वेटा, वो karachi में और sindh में गंबट में वो ट्रांसप्लांट और वो कार्डियोवास्कुलर में और एंजियोप्लास्टिक और दूसरे जो गामा नाइफ का जो यहाँ पे है, one of the best of the best in the world, जो आपके सर के कैंसर का इलाज लेज़र से कर रहे हैं।
अच्छा, अच्छा।
ये चीज़ें भी बतलाएं और ये चीज़ें भी फ़ख्र करें इस पर और हमें सेलिब्रेट करना भी ए, सीखना चाहिए।
फिर इस चीज़ को तो सेलिब्रेट सर किया भी जाता है, लेकिन फिर वहाँ बात आती है सड़कों पे।
आप आ जाएं, आपकी दूसरी बात की कि जी इसी तरह वो ट्रांसपोर्ट में भी है। Sharjeel Memon has done incredible job, जो रेड बस और दूसरी है, ये और भी आ रही हैं, ये तो ज़ीरो से शुरू होने वाला सफ़र है ना, तो आप जो मार्क्स देना चाहें दे दें, बस पहले ज़ीरो था ये।
दूसरे शहरों में शुरू होने
अब आप आ जाइए जहाँ पे डिसअपॉइंटमेंट हुआ है। डिसअपॉइंटमेंट में हम वो लोगों को जॉब्स फराहम नहीं कर सके, हम एग्रीकल्चर सेक्टर में वो डेवलपमेंट नहीं कर सके, लेकिन लेकिन उसके बावजूद जिन इलाकों में की है उन्होंने तो नक्शा बदल दिया। कॉटन की फसल पिछले साल पाँच मिलियन बेल थी, इस बार नौ मिलियन बेल हुई है। नौ मिलियन में आधे से ज़्यादा sindh से हुई है, जो कभी नहीं होती।
कॉटन इंपोर्ट क्यों कर रहे हैं? अगर आप इस साल इंपोर्ट नहीं हुई है, Thank you for correcting me.
नहीं, इस साल नहीं हुई है, नहीं, सवाल ही नहीं पैदा है।
अच्छी बात
No no, I am correcting you with authority. तो वो sindh में कॉटन आधे से ज़्यादा हुई है, तो
हाँ, that's what we produce, ये एक है
हाँ, जो नहीं होती थी बलूचिस्तान में कॉटन कभी नहीं होती थी, वहाँ पैदा हो रही है। तो ये एक खुशाइंद, लेकिन उसमें जो चीज़ें जिसमें तनकीद की जा सकती है और राइटली सो, वो गन्ने की फसल जो है हमारी वो फैल रही है।
आप कह रहे हैं एग्रीकल्चर में भी आपने इतना खासा काम नहीं किया ना,
कॉटन के एरिया पे गन्ने लगाए जा रहे हैं ताकि शुगर वालों को सस्ता शुगर केन मिले, लेकिन उससे फिर कॉटन की फसल जो है वो कम हो रही है, मुतासर हो रही है। तो मेरे कहने का मेरा मकसद यही है कि बिलावल साहब ने अभी दस पॉइंट दिए थे एजेंडा, मैनिफेस्टो कह लें आप, उसमें सब गरीब के गिर्द घूमते हैं। उसने कहा मिनिमम वेजेस पचास हज़ार करेंगे और पाँच साल में करेंगे और बीस परसेंट का इजाफा सालाना होगा, जो एक अंडरस्टैंडेबल है। वो नए मुलाजमतों के बात, किसान कार्ड की बात करी है उन्होंने, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जो हमारा है, जो दुनिया ने रिकग्नाइज़ किया, वर्ल्ड बैंक ने उसको रिकग्नाइज़ किया और वो तेज़ी से फैल रहा है, उसमें हम कंप्रोमाइज़ नहीं कर रहे हैं। तो ये सब चीज़ें हैं जो लोगों को घर बैठ के एक शफाफ तरीके से हम इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत उनको मदद कर रहे हैं। तो ये सब चीज़ें भी हैं।
लेकिन बिस्प में भी बड़ी ख़वातीन शिकायत करते हुए नज़र आती हैं कि स्टाफ उनके साथ सही से बिहेव नहीं करता, या जब वो अपना एनआईसी लेके जा रही हैं तो बड़ी कॉम्प्लिकेशंस का उन्हें सामना करना पड़ता है। या एनआईसीवीडी की बात कर लें, हॉस्पिटल्स की बात करें जो sindh गवर्नमेंट ने बनाई हुई है, वहाँ से शिकायत आती हैं कि अमला मौजूद नहीं होता, कभी डॉक्टर्स नहीं होते, तो फिर ये इन पे काम हो रहा है?
देखिए देखिए, मुझे निटी ग्रिटी में ना मैं जाना चाहूँगा ना मेरी नॉलेज में है, लेकिन इतना मैं कहूँगा कि ये वो इदारे हैं जिनके बारे में न सिर्फ pakistan बल्कि दुनिया अच्छा राय रखती है और हमें फ़ख्र करना चाहिए।
हम्म।
नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोवास्कुलर के कलीग जो थे नवीद कमर साहब के भाई हैं, तो नदीम कमर, तो उनसे हम यही बात कर रहे थे।
हम्म।
वो नए इंस्टीट्यूट भी sindh में खुल रहे हैं और बड़ा कामयाब तजर्बा है। सखर में आईबीए का बड़ा कामयाब तजर्बा है।
जी।
टीचरों के इस बार पहली बार पीपल्स पार्टी ने आईबीए से टेस्ट कराया है,
जी जी लेकिन
उसमें एक आदमी गलत या सोर्स नहीं लगी है। आईबीए का जो एक लेवल है उसमें ये सब चीज़ें की गुंजाइश नहीं है।
हम्म। हाँ, कि मेरिट पे भर्तियाँ नहीं नहीं उसको तो सराहाया जा रहा है, लेकिन बुनियादी चीज़ों में आप पे तंज हुआ रहा है ना कि आप बुनियादी चीज़ें ठीक से फराहम नहीं कर पा रहे, जैसे रोटी कपड़ा मकान आपका आ, ये रहा है स्लोगन, तो लोग जो है वो परेशान है रोटी के लिए भी।
हाँ, तो ये सब चीज़ें हैं। देखिए देखिए sindh में सैलाब जो आया था, सैलाब से हमें बड़ी नुकसान पहुंचा है, बड़ी तबाही पहुंची है।
तालीम आप देख लें, स्कूल्स की हालत देख लें।
हमने करा है वहाँ पे रिहेबिलिटेशन वर्क, लेकिन इतना नहीं हो सका जितना ज़रूरत थी।
हम्म।
और इंटरनेशनल
और तालीम पे भी आप समझते हैं ना कि बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है sindh में, तालीम के शोबे में।
किसमें? तालीम के शोबे में बिल्कुल।
आप गांव देहातों में चले जाएं, लॉ एंड ऑर्डर सेफ्टी का बहुत बड़ा इशू है सर, नॉर्थ sindh में अगर आप चले जाएं तो इसमें फेल हो गई पीपल्स पार्टी।
आ, हम आस्ते आस्ते हम जा रहे हैं। दी कच्चा और पक्का का मसला मेरे समझ में नहीं आता। ये लफ्ज़ होने नहीं चाहिए कि कच्चे के इलाके में से आए थे और पक्के के इलाके से ले, मेरे नज़दीक हाँ ये लफ्ज़ ही नहीं होना चाहिए।
कच्चे और पक्के में दोनों में ही लॉ एंड ऑर्डर का इशू है बहुत बड़ा।
pakistan की सरज़मीन हर किस्म की ये दहशतगर्दी और जुराइम से पाक होनी चाहिए और स्टेट की ज़िम्मेदारी है।
अच्छा। हम्म। क्या आप रियासत की समझते हैं, मखसूस तौर पे पीपल्स पार्टी को उसका जिम्मेदार नहीं ठहराते आप?
देखिए, मरकज़ तो रियासत है, लेकिन सूबाई हुकूमतों की भी बराबर की ज़िम्मेदारी।
हम्म।
बिल्कुल।
मुस्तकिल तौर पे आप नहीं समझते कि पुलिस की ज़्यादा जिम्मेदारी आती है, खासकर sindh पुलिस की?
नहीं, वो तो डिपार्टमेंट पे चले आता है ना, मैं तो सूबे के तौर पे ज़िम्मेदारी लेने को तैयार हूँ।
हम्म। चलें, हाँ ठीक है, वैसे जनरली आप इस पे बात करें, लेकिन ये भी सर बहुत बड़ा इशू है और बहुत ज़्यादा लोग इससे परेशान हैं। इस वक्त भी आ, बहुत सारे किडनैपीज जो हैं वो अभी भी मौजूद हैं।
नहीं नहीं, मुझे बड़ा दुख हुआ, एक टीचर गन लेके अपने बच्चे को लेके जाता था पढ़ाने, और वो गन इसलिए लेता था कि उस पर कोई हमला ना हो जाए, और फिर उसको मार दिया गया।
आप देखें कि एक टीचर को कत्ल किया गया, तो यही सर बुनियादी चीज़ है ना, ना कि कि मैं अगर घर से निकलूं तो मुझे डर ना लगे, अगर मैं अपने बच्चे को या खुद आ, आ, अपने बच्चे को अगर भेजना चाहूँ किसी सरकारी स्कूल में तो मुझे सोचना ना पड़े।
देखिए, pakistan में pakistan में ये बदनसीबी रही है कि तालिबान और अफ़गानिस्तान में आज तक वहाँ से उनकी सरज़मीन इस्तेमाल होकर हमले हो रहे हैं, ग्वादर में हमले हुए हैं।
तो जब तक बुनियादी चीज़ें दुरुस्त नहीं होंगी तो तब तक कैसे ये मामला ठीक होंगे? जी, ये तो सिक्योरिटी के मामलात हो गए। जी जी, ये तो रीसेंट अटैक्स बहुत तशवीशनाक हैं।
हम इन चीज़ों को हैंडल करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये बड़े मसले हैं। उसमें अमेरिका भी ऑन बोर्ड है और उसने बड़े वाज़ेह मैसेज दिया है अफ़गानिस्तान को कि वो सरज़मीन pakistan या किसी और मुल्क के लिए इस्तेमाल ना हो।
ठीक है, ठीक है सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, तव्हांजी वॾी महिरबानी। त नाज़रीन, असीं मौजूदु हुयासीं डॉक्टर मिर्ज़ा इख़्तियार बैग सां, उन्हनि सां मईशत ते बि ॻाल्हि थी, सियासत ते बि ॻाल्हि थी ऐं जेके जेके अवाम जा बुनियादी मसइला आहिनि उन्हनि ते पीपल्स पार्टी ख़ासि तौर ते केतिरो कमु कयो आहे, उन कुझु उन्हनि ॻाल्हियूं मञियूं, कुझु जो उन्हनि जवाबु तव्हां पाण ॿुधी सघो था त कीअं उन्हनि ॾिनो आहे। सो बहरहाल मुल्क जा इहे हालात आहिनि। I am F जेके मुतालबा कया आहिनि, pakistan बाक़ाइदा तौर ते टैकल करण जी भरपूर कोशिशि करे पियो ऐं जेके मुतालबा आहिनि I am F जा उन्हनि खे मद्देनज़र रखंदे ईअं लॻे पियो त ईंदड़ ॾींहंनि में पेट्रोल, गैस ऐं बिजली जूं क़ीमतूं बाक़ाइदा तौर ते वधण वारियूं आहिनि। सो असांखे ॾींदा इजाज़त, तव्हां सां मुलाक़ात थींदी ईंदड़ हफ़्ते। अल्लाह हाफ़िज़।